नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM Vision में। आज के इस वीडियो में हम लोग class eleven geography term two के Model Paper Set 2 के प्रश्नों को डिस्कस करेंगे बच्चों। इससे पहले हम लोगों ने सेट 1 को डिस्कस कर लिया था। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, आप लोग उसे वहां से जाकर के देख सकते हैं बच्चों। तो चलिए शुरू करते हैं आज के प्रश्नों को। पहला प्रश्न है बच्चों, विश्व में सर्वाधिक गहरे सागरीय गर्त का नाम लिखें। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मारियाना गर्त, और ये प्रशांत महासागर में स्थित है बच्चों, और इसकी गहराई लगभग 11,022 मीटर है। तो ये तीनों पॉइंट आप लोग याद रखिएगा, इनमें से कोई भी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में आ सकते हैं। उसके बाद दूसरा प्रश्न है बच्चों, लोकतक झील किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मणिपुर में। लोकतक झील आपका मणिपुर में स्थित है बच्चों। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन है बच्चों, भारत का एकमात्र जीवित सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों अंड-, अंडमान निकोबार द्वीप समूह के बैरन द्वीप में, ठीक है। और इस ज्वालामुखी का नाम क्या है? बैरन ज्वालामुखी, और यह आपका अंड-, अंडमान निकोबार द्वीप समूह के बैरन द्वीप में स्थित है बच्चों। उसके बाद चौथा प्रश्न है बच्चों, भारत की जलवायु कैसी है? तो भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसूनी प्रकार की जलवायु है बच्चों। उसके बाद पांचवा प्रश्न है, आरावली पर्वत स-, की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गुरु शिखर, और इसकी ऊंचाई कितनी है बच्चों? लगभग 1722 मीटर इसकी ऊंचाई है। और ये आरावली पर्वत किस राज्य में स्थित है? तो ये राजस्थान में स्थित है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद देखिए बच्चों, अगला प्रश्न है आपका, लाल मिट्टी में लाल रंग का क्या कारण है? तो इसका कारण है बच्चों आयरन ऑक्साइड की अधिकता। लाल मिट्टी में क्या पाया जाता है? आयरन ऑक्साइड पाया जाता है, इस वजह से ये क्या दिखता है? लाल दिखता है बच्चों। आप लोगों ने सुना होगा मंगल ग्रह को लाल ग्रह कहा जाता है, क्योंकि वो लाल दिखता है इसलिए उसे लाल ग्रह जाता है। लेकिन वो लाल क्यों दिखता है, उसका भी कारण क्या है? आयरन ऑक्साइड उसका भी कारण है बच्चों। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है आपका सातवां प्रश्न, महाराष्ट्र में पश्चिमी घाट को क्या कहा जाता है? तो देखिए बच्चों, यहां से बहुत सारे आपके विभिन्न वीवीआई प्रश्न देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो महाराष्ट्र में पश्चिमी घाट को क्या कहा जाता है? कोंकण तट कहा जाता है। तो यहां से देखिए बहुत सारे प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में बन सकते हैं, आप लोग यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा बच्चों। इधर आपका है पूर्वी तट बच्चों, यानी कि पूर्वी घाट, और इधर आपका है पश्चिमी घाट, ठीक है। तो पश्चिमी घाट को प्रत्येक राज्य में अलग-अलग नाम से जाना जाता है। तो देखिए बच्चों, आपसे क्वेश्चन घुमा करके पूछ सकता है कि गुजरात में पश्चिमी घाट को किस नाम से जाना जाता है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यह है गुजरात आपका, और यहाँ पे पश्चिमी घाट को आपका काठीवाड़ तट के नाम से जाना जाता है। और यहाँ पे देखिए ये है महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र में आपको कौन से तट के नाम से जाना जाता है? कोंकण तट के नाम से जाना जाता है बच्चों। महाराष्ट्र और गोवा यहाँ पे दोनों कोंकण तट के नाम से जाना जाता है। फिर आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि आपका गु-, कर्नाटक में, कर्नाटक में पश्चिमी तट को कौन से नाम से जाना जाता है? तो इसमें केनरा तट के नाम से जाना जाता है, ठीक है, केनरा तट के नाम से जाना जाता है।
आज तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि केरल में पश्चिमी तट को किस नाम से जाना जाता है? तो मालाबार तट के नाम से जाना जाता है। मतलब केरल का जो एरिया है बच्चों, वहां पे जो तट है आपका समुद्री किनारा है, उसको मालाबार तट के नाम से जाना जाता है। आपका कर्नाटक में केंद्रा तट के नाम से जाना जाता है। आपका फिर यहाँ पे गोवा और महाराष्ट्र में कोकण तट और गुजरात में आपका काठियावाड़ काठियावाड़ तट, ठीक है बच्चों। और यहाँ पे देखिए जो ये पूर्वी तट है ना, तो आपका आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश और आपका तमिलनाडु में पूर्वी तट को कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है। आपको अगर अभी तुरंत याद नहीं हो रहा है बच्चों तो वीडियो को थोड़ा पीछे कीजिए और फिर से एक बार सुनिए, ठीक है, याद हो जाएगा। नहीं याद हो रहा है तो नोट कर लीजिए। यहां से एक प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में फिक्स दो नंबर का, तो एक नंबर का आपके बोर्ड एग्जाम में फिक्स आएगा, ठीक है बच्चों। इस पहाड़ वाला पे ध्यान आप लोग मत दीजिए, यहाँ पे तट वाला ध्यान दीजिए। यहाँ से एक प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में फिक्स आएंगे। क्लियर है बच्चों? इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा, टेंशन मत लीजिए। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में एक दो दिन में दे दिया जाएगा, ठीक है बच्चों। अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, आप लोग उससे वहां से जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं। सेट वन का पीडीएफ दे दिया गया है, एक बार आप लोग चेक कर लेंगे, ठीक है। सेट वन का पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप में अपलोड कर दिया गया है। चलिए अगला प्रश्न पर आते हैं बच्चों। अब आपका जो है प्रश्न बच्चों वो तीन नंबर का शुरू हो रहा है, ठीक है। प्रश्न संख्या आठ से लेकर के चौदह तक जो आपका है वो तीन नंबर का प्रश्न है बच्चों। देखिए जल चक्र क्या है, चित्र सहित समझाइए। तो यहाँ पे आपको जल चक्र के बारे में लिखना भी है बच्चों और उसको चित्र बना करके दिखाना भी है। तो देखिए बच्चों, जल के विभिन्न भौतिक रूपों जैसे द्रव से गैस, गैस से ठोस में स्थल मंडल एवं जल मंडल, महाद्वीप एवं महासागर, धरतलीय यानी कि भूमिगत एवं वायुमंडल आदि के बीच नियंत्रण प्रवाह एवं आदान प्रदान की प्रक्रिया को जल चक्र कहते हैं। तो थोड़ा यहाँ पे समझिएगा बच्चों, नदी, तालाब और जो समुद्र में जल है बच्चों वो क्या होता है, सूर्य की रोशनी से गर्म होता है। सूर्य की रोशनी से ये गर्म होने के बाद वाष्प बन करके क्या होता है, ऊपर उठते जाता है। ऊपर उठता है बच्चों, उसके बाद क्या बन जाता है, बादल बन जाता है। और यही बादल जब ठंडा होता है बच्चों, ठंडा हो जाता है, उसके बाद क्या होता है, वर्षा होता है। और वर्षा होने के बाद यही जल क्या होता है, नदी तालाबों में चला जाता है और फिर वो क्या होता है, समुद्र में चला जाता है। फिर वहां से क्या होता है, वाष्प बन करके ऊपर उठता है, बादल बनता है। तो यही जो चक्र चलते रहता है बच्चों, जल बनने की वो जो चक्र चलते रहता है, तो इसी को क्या कहते हैं, जल चक्र कहते हैं। तो वही यहाँ पे आपका लिखा हुआ है, आप लोग चित्र की सहायता से दर्शा सकते हैं। एक तो सूरज बना देना है आपको, ठीक है, सूरज की यहाँ पे दिखा दिखा देना है, यहाँ पे एक समुद्र बना देना है, समुद्र से आपको इस तरह जल उठते हुए दिखा देना है वाष्प बन करके, फिर बादल बनेगा, बादल कुछ देर कुछ दूर तक जाएगा और ठंडा हो जाएगा। और ये क्या होगा, मैदानी भाग में वर्षा बन करके बरस जाएगा। फिर मैदानी भाग से ये क्या होगा बच्चों, ये आपका नदी के माध्यम से फिर ये जल क्या हो जाएगा, समुद्र में चल जाएगा, ठीक है। ये फोटो तो मैंने गूगल से निकाल लिया है, लेकिन आप लोग बनाना है किस प्रकार से, देखिए एक यहाँ पे आपको सूरज छाप देना है, नीचे आपको यहाँ पे इस तरह से डॉट करके समुद्र दिखा देना है, फिर यहाँ से आपको इस तरह से उठता हुआ जिस तरह से दिखाया गया है आपको दिखा देना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको बादल बना देना है और बादल को थोड़ा दूर ले जाकर के दिखा देना, यहाँ पे इस तरह से बरसते हुए पानी दिखा देना है और यहाँ पे थोड़ा मतलब सम, ये ज़मीन टाइप का दिखा देना है और इसी पानी को फिर से कहाँ ले जा करके समुद्र में गिरा देना बच्चों, ठीक है। तो इससे आपको तीन नंबर मिल जाएगा बहुत ही आसानी से, ठीक है। उसके बाद देखिए बच्चों, नौवां प्रश्न है आपका, उप महाद्वीप किससे कहते हैं? ए, भारतीय उपमहाद्वीप में सम्मिलित देशों के नाम लिखे। तो देखिए बच्चों, पृथ्वी पर मौजूद ऐसा भूभाग जो किसी महाद्वीप का हिस्सा होते हुए भी प्राकृतिक प्राकृतिक रूप से उससे अलग प्रतीत होता है। जैसे हमारा भारतीय महाद्वीप है बच्चों, ठीक है, ये किसका हिस्सा था? ये अफ्रीका महाद्वीप का हिस्सा था, लेकिन अफ्रीका क्या हुआ, टूट गया और ये क्या हुआ, खिसकते खिसकते आप क्या एशिया में आकर के टच कर गया बच्चों, चीन के पास। इसी की वजह से क्या हुआ, हिमालय का उत्पत्ति हुआ है बच्चों, यहाँ पे टकराया जैसे एशिया महाद्वीप में ये आकर के, तो यहाँ से आपका ये, लेकिन बहुत साल पहले की बात है, अभी आप लोग मत सोच लीजिएगा। तो इसी की वजह से क्या हुआ, आपका हिमालय पर्वत की उत्पत्ति हुआ बच्चों। ये आपका एशिया का भाग नहीं था, ये वहाँ से दूसरा से कट करके आया हुआ है, ठीक है। तो ये दूसरा का था, लेकिन ये प्राकृतिक रूप से अलग प्रतीत होता है, ठीक है। तो उसी को क्या कहते हैं आपका, ये उपमहाद्वीप कहते हैं। तो भारतीय उपमहाद्वीप में आपका कौन कौन सा देश आता है, देखिए आपका भारत आता है, पाकिस्तान आता है, ये बांग्लादेश आता है, नेपाल आता है, भूटान आता है, मालदीव आता है, श्रीलंका आता है, और ये सभी जो देश है बच्चों ये भारतीय महाद्वीप के अंतर्गत शामिल है, ठीक है। तो अगर भारतीय महाद्वीप का बात किया जाए तो सिर्फ आप लोग भारत ही नहीं समझ लीजिएगा, उसके पाकिस्तान भी आता है इसके अंतर्गत, बांग्लादेश भी आता है, मालदीव आता है, श्रीलंका आता है, नेपाल भी आता है बच्चों, ठीक है, क्लियर है। उसके बाद देखिए बच्चों, देखिए ये जितना भी महाद्वीप आपका देख रहे हैं ना, अभी उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अफ्रीका, यूरोप, ठीक है, एशिया, ये सब सारा आपका एक ही था, ये टूटते टूटते सब अलग हुआ है, ठीक है। तो भारत भी आपका पहले क्या था, अफ्री, अफ्रीका महाद्वीप से जुड़ा हुआ था। सो क्या हुआ, टूट करके उससे क्या हुआ, इधर खिसकते खिसकते आपका किधर आ गया, यहाँ पे अफ्रीका है ना, और यहाँ पे आपका एशिया है, तो ये खिसकते खिसकते आपका आ गया यहाँ पे एशिया के पास, और इसी से टकराने से आपका हिमालय की उत्पत्ति हुआ बच्चों, ठीक है। तो इसी को महाद्वीप कहा जाता है। उसके बाद देखिए बच्चों, अगला प्रश्न है, भारतीय मानसून की तीन विशेषता को लिखें। तो देखिए बच्चों, पहला विशेषता है भारतीय मानसून का, मानसून वर्षा मुख्य रूप से पृथ्वी के भागों की आकृति अर्थात पर्वतों की ऊंचाई के ढाल द्वारा नियंत्रित होता है, ठीक है। वहां कहां किस प्रकार से ढाल है उसी प्रकार से वहां पे मानसूनी वर्षा होता है बच्चों। उसके बाद देखिए दूसरा इसकी विशेषता है, मानसून से होने वाली वर्षा यानी कि मौसमी अर्थात सीजनल है, जो कि सामान्यतः जून महीने से प्रारंभ होता है और सितंबर माह तक प्राप्त होती है, ठीक है। जब अभी जून अभी आ रहा है ना, तो अभी आपका केरल से मानसून आपका उठेगा, फिर पंद्रह जून तक झारखंड में पहुंचेगा पूरे देश में, फिर वो घूरते हुए तमिलनाडु में जाकर के नवंबर में वर्षा करता है। तो आगे आपका क्वेश्चन भी है कि शीत ऋतु में जो ठंडा का दिन में है वो तमिलनाडु में वर्षा क्यों होती है शीत ऋतु, शीत ऋतु में, ठीक है। इधर तो गर्मी में हो जाता है, लेकिन उधर शीत ऋतु में उधर वर्षा क्यों होती है, सो आपका क्वेश्चन भी आगे तो उसमें बताएँगे, ठीक है बच्चों। उसके बाद देखिए तीसरी इसकी विशेषता है, जैसे जैसे मानसून समुद्री तटों से स्थलीय भागों की ओर बढ़ता है वैसे वैसे आर्द्रता की मात्रा कम होने लगती है तथा वर्षा भी कम होने लगता है। मतलब यहाँ समुद्र है तो ये जैसे जैसे आपका इधर समुद्र ये मैदानी भागों की ओर बढ़ता है बच्चों, क्या होता है, वर्षा कम होता जाता है, क्योंकि यहाँ पे गिरता है यहाँ पे गिरता है तो ऊपर आता है तो पूरा कम हो जाता है, ठीक है, वही कारण है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है ग्यारह नंबर का, भारतीय नदियों के प्रदूषित होने के तीन कारण बताइए।
तो अपने से इसको आप लोग लिख सकते हैं। देखिए बच्चों, पहला कारण क्या है आपका, औद्योगिक अपशिष्ट, मतलब जो गंदगी है बच्चों, फैक्ट्रियों से निकलने वाले गंदगी, रसायनों के मिश्रण और भारी धातुओं को पा, पानी में छोड़ दिया जाता है, मतलब बिना साफ किए इसे क्या किया जाता है, नदी में बहा दिया जाता है। ये इसका प्रमुख कारण बच्चों। इसे साफ करना मुश्किल होता है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, नदी प्रदूषित हो रहा है। उसके बाद देखिए बच्चों, दूसरा आपका इसकी कारण है कृषि अपशिष्ट। जो आप लोग कृषि अपशिष्ट हो गया, जैसे रसायन आपका हो गया, उर्वरक हो गया, खाद हो गया, कृषि में इस्तेमाल होने वाले कीटनाशक नदी के जल में को दूषित करते हैं। जैसे क्या होता है ना, हम लोग यहाँ पे अभी खेत में डाल देते हैं, खेत का पानी ओवर होता है तो वो पानी किसमें चला जाता है, नाला में चला जाता है, नाला से क्या होता है, चला जाता है नदी में, तो उससे भी क्या हो रहा है, नदी का जल प्रदूषित हो रहा है बच्चों। दूसरा कारण, तीसरा कारण, कारण आपका प्राकृतिक वर्षा से भी प्रदूषण के साथ लाती है, क्योंकि यह प्रदूषित हवा के साथ गिरती है, इससे हम इसे अम्लीय वर्षा कहते हैं, जो मिट्टी में पहुंच करके हानिकारक पदार्थों को उत्पन्न करता है बच्चों। ये तीसरा आपकी ये प्रदूषित होने का कारण है। उसके बाद देखिए चौथा कारण, नदियों में प्रभावित किए गए घरों से निकलने वाले घरेलू अपशिष्ट एवं गंदे नालियों और नदियों में प्रदूषण के स्तर को बढ़ा देता है। ये आपका जो घर से हम लोग गंदा छोड़ते हैं बच्चों, वो क्या होता है, नलियों के माध्यम से नालों में जाता है, नालों से क्या होता है, नदी में जाता है, फिर छोटा नदी से बड़ा नदी में जाता है, तो ये भी प्रदूषण का एक मुख्य कारण है। तो चार मैंने आपको यहाँ पे बताया, आप लोग तीन भी बोर्ड एग्जाम में लिख सकते हैं, आपको तीन नंबर मिल जाएगा। ज्यादा आपको नहीं लिखना है, नहीं तो आपको टाइम ही आपका नहीं बचेगा, ठीक है, डेढ़ ही घंटा आपका टाइम है। उसके बाद देखिए बच्चों, वही प्रश्न है आपका जो मैंने आपको बताया कि तमिलनाडु में जाड़े के मौसम में अधिक वर्षा क्यों होती है, जबकि इधर गर्मी में ही हो जाता है। तो इसका कारण क्या है बच्चों, देखिए उत्तर भारत में शीत ऋतु की शुरुआत कब होती है, यानी कि ठंड जाड़ा कब से शुरुआत होती है, नवंबर नवंबर महीना के अनुरूप हो जाती है, ठीक है। जब लौटते हुए मानसून की पवने द्वारा बंगाल की खाड़ी से जलवाष्प ग्रहण करके उत्तर पूर्वी मानसून मानसून के मध्य से तमिलनाडु के तटीय क्षेत्रों में वर्षा होती है, ये इसका कारण है बच्चों। वहां पे जो जाड़े में शीत ऋतु में वर्षा होती है, मतलब देखिए यहाँ पे अभी क्या हो रहा है, मानसून उठेगा कहाँ पे सबसे पहली वर्षा करेगा, तो केरल में, केरल से आपका इधर से आएगा इधर, मतलब यहाँ पे भारत का मानचित्र मैं बना देता हूँ। देखिए ये आपका मानचित्र हो गया बच्चों, उतना अच्छा से बना नहीं है, फिर भी आप लोग देखिए समझने का प्रयास कीजिए। ये आपका केरल का तट हो गया, यहाँ से मानसून उठता है, इधर से मानसून जाता है बच्चों, और फिर यहाँ जाकर के इधर से मतलब वर्षा करके जब लौटता है नवंबर में बच्चों, तो यहाँ है आपका बंगाल की खाड़ी, यहाँ से क्या करता है, फिर से वो क्या करता है, जलवाष्प को ग्रहण करता है बच्चों, और फिर से यहाँ पे आकर के पटक देता है, मतलब यहाँ पे वर्षा करता है। यही कारण है जो लौटते हुए मानसून के कारण यहाँ पे वर्षा होती है बच्चों। उसके बाद देखिए बच्चों अगला प्रश्न है, हिंद महासागर के शीर्ष पर स्थित भारत की केंद्रीय स्थिति को क्यों महत्वपूर्ण है? तो देखिए बच्चों, हिंद महासागर के शीर्ष पर भारत की स्थिति केंद्रीय है। भारत की इस स्थिति प्राचीन काल से लाभ मिलता रहा है। इस स्थिति का स्थिति के कारण भारत में के जल मार्ग के द्वारा पूर्वी अफ्रीका, पश्चिमी।
एशिया, दक्षिणी तथा ये दक्षिणी तथा पूर्वी एशिया और पूर्वी एशिया के देशों तक पहुंचा जा सकता है। मतलब जो यहाँ पे हिंद महासागर में बंदरगाह है बच्चों, तो उसके रास्ते से हम लोग कहाँ तक पहुंच सकते हैं? आपकी दक्षिणी एशिया पहुंच सकते हैं, यूरोप पहुंच सकते हैं, अमेरिका पहुंच सकते हैं, इधर ऑस्ट्रेलिया पहुंच सकते हैं। इस वजह से ये केंद्रीय स्थिति है बच्चों। क्लियर है? उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है आपका चौदह नंबर, पश्चिमी तटीय मैदान पर डेल्टा क्यों नहीं है? तो देखिए बच्चों, आपका जो पूर्वी तटीय मैदान है वहां पे डेल्टा है, वहां पे गंगा नदी, ब्रह्मपुत्र नदी जो समुद्र में बंगाल की खाड़ी में गिरने से पहले क्या करता है, आपका डेल्टा का निर्माण करता है बच्चों। तो जो पश्चिमी तटीय मैदान है वहां पे डेल्टा का निर्माण क्यों नहीं होता है, वहां पे डेल्टा क्यों नहीं है, उसके बारे में आपको लिखना है। तो यहाँ पे आपका एक बार और प्रश्न लिखा गया है दोबारा, ठीक है, तो इसको हम लोग काट देते हैं, इसके उत्तर को देखिए। भारत के पश्चिमी भागों में बहने वाली नदियों की ढाल काफी तीव्र है, वहां पे जो ढाल है बच्चों वो काफी ज्यादा ढाल है, इसलिए वहां पे डेल्टा का निर्माण नहीं होता है। देखिए इसमें आगे लिखा गया है, इसलिए ये नदियां अपने मुहाने पर जहां पे ये गिरती है, जैसे समुद्र में गिरती है ना आपका अरब सागर में, पर अनेक भागों में ना बह करके एक भाग में बहती है, अर्थात ये नदियां डेल्टा ना बना करके ज्वारोन्मुख बनाती है, इसलिए पश्चिमी तटीय मैदान पर कोई भी डेल्टा नहीं है बच्चों। आपका क्या होता है, जो पूर्वी तटीय में है बच्चों वहां पे ढाल बहुत ही कम है, इसलिए वो समुद्र ये बंगाल की खाड़ी में गिरने से पहले क्या करता है, डेल्टा का निर्माण करता है। आप लोग समझते हैं ना डेल्टा किसे कहते हैं, वो क्या होता है, इसे एक आप समझ सकते हैं। जिसे मान के चलते हैं ये गंगा नदी है बच्चों, ठीक है, यहाँ पे आपका बंगाल खाड़ी, तो ये बंगाल की खाड़ी में गिरने से पहले क्या करता है, उधर से लाया हुआ मिट्टी क्या करता है, यहाँ पे जमा कर देता है, और यहाँ से आपका नदी के बीच में, नदी के बीच में क्या होता है, बहुत सारा मिट्टी लगता है, लगता है भूमि है वहां पे, ठीक है, उस प्रकार का निर्माण करता है। और तो, तो यहाँ पे निर्माण क्यों होता है, यहाँ पे ढाल ज्यादा नहीं है और पश्चिमी तट में आपका ढाल है बच्चों, इसलिए वहां पे डेल्टा का निर्माण नहीं होता है और वहां पे डेल्टा आपका नहीं है बच्चों, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, मृदा अपरदन के प्रमुख कारण एवं इस समस्या से निपटने के उपाय बताएं। तो यहाँ पे इस समस्या से निपटने के उपाय जो थे बच्चों वो आपका सेट वन में भी था कि मृदा अपरदन क्या है, इसके समस्या को निप-, निपटने के क्या क्या उपाय हैं उसको लिखें। तो यहाँ पे उसके उपाय को मैं ज्यादा डिस्कस नहीं करूंगा, इसके कारण क्या है उसको डिस्कस करूंगा। देखिए बच्चों, हमारे देश में मृदा अपरदन के मुख्य कारण निम्नलिखित है। तो पहला कारण क्या है बच्चों, वृक्षों का अविवेकपूर्ण कटाव। मतलब क्या करते हैं हम लोग, जहां तक हम लोग वृक्ष काट देते हैं, जैसे ढलवा भूमि है वहां पे वृक्ष काट देते हैं, ठीक है, ये आपका मतलब बुद्धि से नहीं काटते कि यहाँ आपको वृक्ष काटना चाहिए यहाँ काटना चाहिए, जरूरत पड़ने पर काटना चाहिए, लेकिन जहां तक हम लोग वृक्ष काट देते हैं इस वजह से क्या हो रहा है, मृदा अपरदन हो रहा है। दूसरा है वानस्पतिक फैलाव का घटना, ठीक है। तीसरा है मतलब जो आपका पेड़ पौधे है बच्चों ये घट रहा है, वो जंगल क्षेत्र घट रहा है, इस, इस वजह से क्या हो रहा है आपका मृदा अपरदन हो रहा है, तो वही वानस्पतिक फैलाव का घटना हो रहा है। उसके बाद देखिए वनों में आग लगना, वनों में आग लग रहा है तो क्या हो रहा है, इससे भी आपका क्या हो रहा है, मृदा, वहां पेड़ पौधे हट रहे हैं तो पेड़ पौधे क्या करते हैं, मतलब मिट्टी को उसका जड़ क्या करता है, मिट्टी को पकड़ करके रखता है, ठीक है। जैसे इसका जड़ हुआ तो ये मिट्टी को पकड़ करके रखता है, तो क्या हो रहा है, आग लग रहा है, पेड़ पौधे खत्म हो रहे हैं, खत्म हो रहे हैं, तो इसका कारण से क्या हो रहा है, वहां की मिट्टी बह जा रहा है, ठीक है, पानी पड़ने से। तो वनों में आग लगना दूसरा, ये तीसरा कारण हो गया। चौथा कारण हो गया भूमि को बंजर छोड़ना, खाली छोड़ करके जल तथा वायु के लिए प्रेरित करना। अपरदन के लिए क्या हो रहा है, प्रेरित कर रहे हैं हम लोग, भूमि को खाली छोड़ दे रहे हैं, ठीक है, उसमें फसल नहीं लगा रहे हैं, इस वजह से क्या हो रहा है, मृदा अपरदन भी हो रहा है बच्चों। पांचवा कारण है मृदा अपरदन के लिए त्वरित करने वाली फसलों को उगाना। हम लोग फसल को नहीं उगा रहे जो मृदा अपरदन को कम करेगी, तो इसका कारण से भी क्या हो रहा है, मृदा अपरदन हो रहा है। त्रुटिपूर्ण फसल चक्र का अपनाना, मतलब जहां पे जो जिस, जिस प्रकार का फसल अपनाना चाहिए, जैसे पहाड़ी क्षेत्रों में क्या करना चाहिए, सीढ़ी नुमा खेती करना चाहिए, करना चाहिए कि नहीं, ताकि मृदा अपरदन नहीं होगा। तो वहां पे हम लोग उस तरह से करते नहीं, मतलब अब अविवेकपूर्ण तरह से खेती भी करते हैं, इस वजह से क्या हो रहा है, मृदा अपरदन हो रहा है। तो ये आपका कारण हो गया बच्चों। एक और कारण है, तो पांच कारण आप लोग लिखिएगा, ज्यादा नहीं, ठीक है। क्षेत्र ढलवा की दिशा में कृषि कार्य करना एवं सिंचाई की त्रुटिपन त्रुटिपन विधियां अपनाना, मतलब गलत तरीके से सिंचाई हम लोग कर रहे हैं, एक कारण ये है। और क्षेत्र ढलावा, जहां पे ढलवा क्षेत्र है वहां पे भी हम लोग कृषि कर रहे हैं गलत तरीके से, एक इसका सातवां कारण हो गया बच्चों। तो मृदा अपरदन को रोकने के निम्नलिखित उपाय हैं। तो पहला उपाय क्या है बच्चों, समुच्च रेखी जुताई। इसको मैंने सेट वन में सारा वही लिख दिया यहाँ पे, ठीक है, सेट वन में मैंने डिस्कस किया हुआ है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में प्ले लिस्ट का लिंक दिया हुआ है बच्चों, उसे आप लोग वहां से जाकर के देख सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो इसको मैं सीढ़ीनुमा खेती आपका दूसरा कारण हो गया, तो इसको आप लोग पढ़ लीजिए, मैंने डिस्कस किया हुआ है, नहीं तो उस वीडियो को आप लोग वहां से जाकर के देख सकते हैं, सेट वन को नहीं देखे। तो वृक्षारोपण से भी आप क्या कर सकते हैं, मतलब मृदा अपरदन को कम कर सकते हैं, पेड़ों के पेड़ों की जो है रक्षक मेखला से भी कम कर सकते हैं। पांचवा कारण है असी जो अति पशु चारा करते हैं, ज्यादा घास चराते हैं, घास को फूस फूस करके खिला देते हैं, ठीक है, उससे क्या हो रहा है, मृदा अपरदन हो रहा है, तो उसको नियंत्रित करके हम लोग मृदा अपरदन को रोक सकते हैं। उसके बाद देखिए बच्चों, सोलहवां प्रश्न है आपका, भारतीय किसान के लिए मानसून एक जुआ है, व्याख्या करें। नहीं कहते कि मानसून ये कृषि क्या है, मानसून की जुआ है, तो वो कहते हैं ना, तो क्यों मानसून एक जुआ है उसके बारे में। जुआ में क्या होता है, मतलब नसीब का खेला रहता है, हुआ आया तो आया, नहीं आया तो गारंटी नहीं। तो उसी प्रकार से मानसून कब वर्षा होगी, वर्षा होगी या नहीं होगी, ये कारण है बच्चों, इस वजह से इसको क्या कहा जाता है, जुआ कहा जाता है, ठीक है। देखिए बच्चों, पानी की उपलब्धता अच्छे मानसून से नहरों, तालाबों, नदियों, झीलों में पानी की उपलब्ध होने से इसकी सप्लाई में वृद्धि होती है, जो उद्योग एवं कृषि सेक्टर के को पानी की उपलब्धता सुरक्षित करती है। इस तरह मानसून की उपलब्धता लोगों को सामाजिक आर्थिक विकास को प्रभावित करती है। यही कारण है कि भारतीय कृषि को मानसून का जुआ कहते हैं, ठीक है। इसी पर हम लोग निर्भर रहते हैं, हमारे पास कोई दूसरा कारण नहीं है। तो वही मानसून आया, ये आया तो अगर तो ठीक है, कृषि अच्छा करेंगे, नहीं आया तो जैसे आप लोग सुनते हो ना क्या होता है, हम लोग धान रोपते हैं झारखंड में, तो क्या होता है, जब मानसून, अभी मानसून में ही धान रो, धान रोपा जाता है, तो पानी पड़ा तो धान ठीक हुआ, नहीं पड़ा तो नहीं हुआ, तो वही क्या है, जुआ है, आया तो आया हुआ, नहीं आया तो गया। क्लियर है बच्चों। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है आपका, सत्रह नंबर का, भारत के विशाल मैदान को उच्च के भिन्नता के आधार पर वर्गीकृत वर्गीकृत कर उनका संक्षिप्त वर्णन करें। तो देखिए बच्चों, भारत के विभिन्न भौतिक स्वरूपों में बांटा गया है, पर्वत, पठार, मैदान, झीलें इत्यादि भारत के विस्तृत क्षेत्र में फैले हुए हैं। कर्क रेखा भारत को ठीक मध्य से होकर गुजरती है। भारत को संपूर्ण क्षेत्रफल का भूभाग पर्वतीय भूभाग पहाड़ी क्षेत्र आपका है, भूभाग पठारी है आपका, ठीक है, और भूभाग मैदानी है, ठीक है। इस प्रकार से आपका भारत का जो क्षेत्र बच्चों वो बटा हुआ है, ठीक है। अब देखते हैं इसके कारण, ठीक है, मतलब उसके वर्गीकरण का कारण बच्चों। देखिए पहला कारण इसका वर्गीकृत तरीका है, उत्तर के पर्वतीय मैदान भारत की उत्तरी सीमा पर वृहद हिमालय विश्व की सबसे ऊंची चोटी व बनावट के दृष्टिकोण से नवीन वलित पर्वत श्रृंखला है। दूसरा है बच्चों आपका वर्णन करें उत्तर का विशाल मैदान, ये मैदान के बारे में यहाँ पे लिखना है, पहले हम लोग के पर्वत के बारे में, उसके बाद प्रायद्वीपीय पठार के बारे में वर्णन करेंगे, ठीक है। तो देखिए भारत के उत्तरी मैदान हिमालय तथा प्रायद्वीपीय पठार से निकलने वाली नदियों के द्वारा बहाकर लाई हुई मिट्टी से बने, जो मैदान बना हुआ है जो नदियों से बहा करके लाया है, गंगा सिंधु नदी से, ठीक है, उसके कारण ये जो उत्तर मैदान है वो उससे बना हुआ बच्चों। देखिए प्रायद्वीपीय पठार, प्रायद्वीपीय पठार यह एक प्राचीन पठार है, गोंडवाना लैंड का अंग है, जो कभी कभी भी सागर के तल में नहीं डूबा है। उसके चौथा देखिए पॉइंट है तटीय प्रदेश, जो आपका तटीय प्रदेश है, अभी कोकण तट उधर से देखे ना, इधर से ये आपका तटीय प्रदेश है इसका, ठीक है, इसका बात कर रहे हैं। देखिए तटीय प्रदेश प्रायद्वीपीय पठार कच्छ से ओडिशा तक तटीय मैदानों की एक संकरी पट्टी से घिरा हुआ है। देखिए बच्चों कच्छ आपका हो गया गुजरात में और उधर आपका हो गया ओडिशा, ठीक है बच्चों। उसके बाद देखिए पांचवा पॉइंट है द्वीपीय समूह, जैसे कि आपका अंडमान निकोबार, निकोबार इधर है आपका, ठीक है, इधर आपका मालदीव है। तो द्वीपीय समूह केरल के तट के निकट छोटे छोटे द्वीपों के एक समूह है जिन्हें लक्षद्वीप कहते हैं। इधर लक्षद्वीप है आपका, इधर आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तो इस प्रकार से वर्णन कीजिएगा, पांच नंबर आपको मिल जाएगा बच्चों। उसके बाद देखिए हिमालय अपवाह तंत्र एवं प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र में पांच अंतर लिखे, और ये भी भी आई का स्क्वायर है, ठीक है, ये आपके बोर्ड एग्जाम में फिक्स है आएंगे, ठीक है बच्चों। तो देखिए हिमालय अपवाह तंत्र एवं प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र में निम्नलिखित अंतर है। तो देखिए बच्चों क्या क्या अंतर है, इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं। तो तुलना के, के लिए यहाँ पे आधार नहीं है, इसका अर्थ हिमालय नदियां और प्रायद्वीपीय नदियां, नदियां और जो आपका अपवाह तंत्र है बच्चों वो आपका सेम है, ठीक है। अपवाह तंत्र किसको कहते हैं, जो यहाँ पे देखिए एक नदी आ रही है, ठीक है, उसमें बहुत सारी नदी मिलते हैं, तो ये जो तंत्र सहायक नदियां मिलती है, तो ये जो तंत्र का निर्माण हो रहा है उसी को क्या कहते हैं, अपवाह तंत्र कहते हैं, ठीक है बच्चों। तो देखिए यहाँ पे आपका पहले हिमालय नदियों को देखते हैं, इसका मतलब अर्थ क्या होता है। देखिए हिमालय की नदियां एक ऐसी नदियां है जो हिमालय पर्वत श्रृंखला से ये निकलती है और पूरे साल बहती है, जैसे आपका गंगा नदी हो गया, ब्रह्मपुत्र नदी हो गया, ये किससे निकल रही है, हिमालय की इतिहास नदी। और प्रायद्वीपीय नदियां कहाँ से निकलती है, देखिए प्रायद्वीपीय नदियां वे वे नदियां हैं जो पश्चिमी घाट से उत्पन्न होती है और एक विशेष अवधि के दौरान ही पानी प्राप्त करती है, मतलब ये ये मानसूनी नदियां हैं, ये सूख भी जाती है और ये कभी भी नहीं सूखती है बच्चों। उसके बाद देखिए इसकी प्राकृतिक कैसा है, ये आपका चिर अस्थायी है और ये गैर गैर बारहमासी है, मतलब बारह मास इसमें पानी नहीं रहता है और इसमें बारह मास पानी रहता है। उसके बाद देखिए इसका प्रपत्र कैसा है, ये डेल्टा का निर्माण करता है। अभी गंगा पर ब्रह्मपुत्र के बारे में पढ़े ना, तो ये आपका हिमालय नदी जो है वो डेल्टा का निर्माण करता है और ये डेल्टा का निर्माण नहीं करता है, एस्चुरी का निर्माण करता है, ठीक है। उसके बाद देखिए आकार इसका कैसा है, इसका आकार घुमावदार है बच्चों, जो आपका इधर हिमालय से निकलता है वो आपका घुमा फिरा करके निकलता है, ठीक है। और ये आपका सीधे लगभग लगभग सीधा रहता है, उतना सीधा नहीं मतलब, मतलब इसके तुलना में सीधा रहता है, ठीक है। उसके बाद देखिए इसमें चट्टानों, देखिए बच्चों इसमें बिस्तर की चट्टानें नरम तलहटी और आसानी से मिटने वाली होती है, जबकि इसमें बिस्तर की चट्टानें कठोर प्रतिरोधी होती है और आसानी से नष्ट नहीं होते, ये नष्ट नहीं होते आसानी से आपका प्रायद्वीपीय। और ये हिमालय में आसानी से जो प्रायद्वीपीय, ये प्रायद्वीपीय तंत्र है बच्चों, अपवाह तंत्र है, ये आसानी से इसमें जो पत्थर होते हैं नष्ट हो जाते हैं। उसके बाद देखिए इस द्वारा सिंचित है, ये हिमपात एवं बारिश के द्वारा सिंचित है, जो बारिश आती है, और ये पूर्णतः बारिश पर निर्भर करता है नदियां, उस बारिश का ही पानी इसमें ज्यादा है। और इसमें क्या होता है, जो ग्लेशियर पिघल रहा है हिमालय का, तो वो भी आता है और बारिश भी इसमें ये नदियां में आता है बच्चों। उसके बाद देखिए जल, जल निकासी घाटी, तो इसका विशाल और इसका, इसका विशाल जल निकासी घाटी है और इसका एक छोटा जल निकास घाट, घाटी है, ठीक है। देखिए बच्चों तो और इसका सिंचना किसा है बच्चों, ये उत्तरी मैदान में है और ये दक्कन के, दक्कन के पठार में ये बहा है बच्चों। और इसका आकार, घाटी का आकार कैसा है, भी आकार का, कैसा है, भी आकार का। तो भी यहाँ पे देखिए सीधा है ना, इस प्रकार से इसका बहता है, और ये क्या है, यू आकार का, मतलब ये घुमावदार है बच्चों। तो ये आपका हो गया अठारह नंबर का प्रश्न। इतना लिखिएगा, आपका पांच नंबर नहीं कटने वाला है। तो हो सकता है पांच ही लिखिए आप लोग, ठीक है, ज्यादा नहीं लिखिए। उसके बाद देखिए निम्नलिखित मान, निम्नलिखित के मानचित्र को निम्नलिखित में दर्शाइए, ठीक है। भारत के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाना है, काली मृदा क्षेत्र, जलोढ़ मृदा क्षेत्र, लेटराइट मृदा क्षेत्र और पर्वतीय मृदा क्षेत्र को बच्चों, और रेतीली मृदा क्षेत्र यानी कि मरुस्थलीय मृदा क्षेत्र को दर्शाना है बच्चों। तो यहाँ पे देखिए मैंने मैप ले लिया है, यहाँ पे दर्शाया हुआ, इसको आप यहाँ पे दर्शा सकते हैं। पहला आपका क्या था बच्चों, देखिए आपका पहला था काली मृदा क्षेत्र। तो काली मृदा कहाँ पे पाया जाता है, गुजरात के कुछ क्षेत्रों में पाया जाता है, ठीक है, महाराष्ट्र में पाया जाता है आपका, राजस्थान में नहीं पाया जाता है। देखिए तो यहाँ पे आपका गुजरात है, ठीक है, यहाँ पे गुजरात है। तो काली मृदा को इस तरह से आप लोग वहां पे घेर दीजिएगा और इस तरह से इस तरह से कर दीजिएगा, ठीक है, कलर नहीं करना आपको, इस तरह से कर देना है, मतलब घेर लीजिएगा ब्लू पेन से और काला कलम से क्या कीजिएगा, इस तरह से कर देना, ठीक है, काट देना वहां पे, इस तरह से घेर करके काट देना और वहां पे लिख देना है इस तरह से बाहर निकाल के काली मृदा क्षेत्र। उसके बाद क्या था बच्चों, लाल मृदा क्षेत्र। तो ठीक है, जो ये लाल वाला देख रहे हैं यहाँ पे आपका लाल मृदा क्षेत्र है, तो इस प्रकार से आप लोग चित्र बना दीजिएगा और वहां पे इस तरह से बूंदा बूंदी करके दे दीजिएगा और फिर बाहर निकाल के दर्शा दीजिएगा लाल मृदा क्षेत्र, ठीक है। उसके बाद देखिए ये जलोढ़ मृदा जो इसका आपका है बच्चों यूपी बिहार, यहाँ पे क्या पाया जाता है आपका राजस्थान, ये सॉरी राजस्थान नहीं कह सकते, हरियाणा। तो यहाँ पे क्या पाया जाता है, जलोढ़ मृदा पाया जाता है बच्चों। क्या पाया जाता है, जहां से गंगा नदी बहा है आपका यमुना, यहाँ पे जो नदियां हैं आपका हिमालय नदियां हैं, यहाँ पे क्या पाया जाता है, जलोढ़ मृदा। तो यहाँ पे आप लोग दर्शा दीजिएगा जलोढ़ मृदा, ठीक है। और वहां पे आपका था रेल, रेतीली मृदा। तो रेतीली, रेत का मतलब क्या होता है बालू, और मरुस्थल का मतलब क्या होता है बालू। तो यहाँ पे देखिए मरुस्थलीय मिट्टी कहाँ पे, मरुस्थल, मरुस्थल कहाँ पे आपका राजस्थान में है ना, तो यहीं पे आपका क्या है बच्चों, मरुस्थलीय मिट्टी राजस्थान में दर्शा दीजिएगा, ठीक है बच्चों।
उसके बाद था लेट राइट मृदा, तो ये जो आपका ये तटीय है पश्चिमी तट, ठीक है, यहाँ पे आपका क्या है, आपका लेट राइट मृदा है बच्चों, तो यहाँ पे आप लोग लेट राइट मृदा को दर्शा दीजिएगा, ठीक है। तो क्लियर हो गया बच्चों, इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रुप में, उससे आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को दोस्तों में शेयर करें ज्यादा से ज्यादा, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले और भी इस प्रकार का वीडियो आपको ला करके मैं दूं बच्चों। तो देखिए बच्चों एक सूचना है, हिस्ट्री का, हिस्ट्री का आपका पूरे तीन सेट कंप्लीट हो चुका है, आपका ज्योग्राफी का दो सेट हो चुका है और अभी कुछ देर बाद आपका ज्योग्राफी का सेट तीन अपलोड हो जाएगा, ठीक है। और हिंदी इलेक्टिव का भी दो सेट कंप्लीट हो चुका है और इकोनॉमिक्स अगर आपका है तो इकोनॉमिक्स का भी दो सेट कंप्लीट हो चुका है। तो तीनों सेट कंप्लीट होने के बाद हम लोग वीवीआई इंपॉर्टेंट प्रश्नों को डिस्कस करेंगे बच्चों, जो आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा बच्चों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।